नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी भारत सरकार ने संसद भवन में White पेपर लेकर आई है। तो ये White पेपर क्या होता है और इनके जवाब में विपक्ष ने ब्लैक पेपर लेके आया हुआ है संसद भवन के अंदर। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि ये White पेपर होता क्या है और ब्लैक पेपर क्या होता है। और जैसे ये White पेपर और ब्लैक पेपर है तो इसके अलावा और कौन-कौन से पेपर होते हैं, इस वीडियो में मैं White पेपर और ब्लैक पेपर को कवर करता हूँ। अगर इसके अलावा और भी आपको कोई दूसरे पेपर्स के बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो मैं एक अपडेटेड वीडियो बना दूंगा। आइए जो दोस्तों जानता हूँ कि, जानते हैं कि White पेपर क्या होता है। दोस्तों, White पेपर दरअसल वो पेपर होता है जो संसद भवन में, अ, पेश किया जाता है। अब सरकार के पहले के कार्यों को प्रदर्शित करा जाता है कि फैक्ट्स क्या थे, उसमें क्या-क्या चीज़ें पहले हुई हैं, उनमें क्या कमियां थीं, क्या अच्छाइयाँ थीं, सारी चीज़ें बताई जाती हैं। बेसिकली White पेपर में किसी भी पॉलिसी या किसी भी चीज़ की फैक्ट्स पे बात होती है, स्पेसिफिक बिल्कुल सेंट्रिक चीज़ पे, एग्जैक्ट क्या है इसमें प्रॉब्लम, उस पर बात होती है। इसमें एक्सपर्ट्स की राय भी ली जाती है अगर उसमें कुछ चेंज वगैरह करना हो या किसी भी पॉलिसी में कोई चेंज करना है, कोई नया उसमें पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है, तो ये सारी चीज़ें White पेपर के अंतर्गत ही कवर की जाती है। जैसे कि केंद्र सरकार White पेपर इसलिए लेकर आई है कि मोदी सरकार ने जब, अ, स-, अपनी कार्यकाल को संभाला तो उस वक्त देश की अर्थव्यवस्था बहुत ही ख़राब थी। तो White पेपर लाना इसलिए ये लेकर आए कि ये बता सकें कि उससे पहले की जो सरकार थी उसने अर्थव्यवस्था में क्या-क्या कमियां कर रखी थी, क्या-क्या खामियां थीं, जिसको मोदी सरकार ने कमियों को दूर किया है और देश की अर्थव्यवस्था को ठीक तरीके से आगे। दोस्तों समझते हैं कि ब्लैक पेपर क्या होता है। दरअसल ब्लैक पेपर White पेपर का जस्ट अपोजिट होता है। इसमें किसी मुद्दे या किसी पॉलिसी के विश्लेषण किया जाता है और उसमें अपनी राय दी जाती है। कोई पॉलिसी अगर चल रही होती है तो उसमें अपनी अपनी लोग राय देते हैं कि उसमें क्या खामियां हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, वो इन चीज़ों को बात होती। दरअसल इसमें कोई अच्छाइयाँ तो नहीं ढूंढता है क्योंकि ये आलोचना के लिए ही लाई जाती है। इसमें पॉलिसीज़ में ओनली आलोचना ही लोग देखते हैं। जो अपने सांसद होते हैं, जो अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, वो जो डिबेट करते हैं वो इसमें सिर्फ पॉलिसी में खामियों को ही सामने रखते हैं। तो इसमें सारी खामियां बताते हैं। साथ ही साथ इसमें अगर कोई पॉलिसी में चेंज होना है तो वो अपने सुझाव भी इसमें देते हैं कि ये इसमें पॉलिसी में चेंज करने चाहिए, वो अपना सुझाव सरकार के समक्ष रख देते हैं। दरअसल यही ब्लैक पेपर है और White पेपर भी आपको बता दिया। और जो दूसरे पेपर्स होते हैं आप उनके बारे में अगर जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा दूसरे अदर्स जो पेपर्स होते हैं उसके लिए। धन्यवाद। दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।